हेलो दोस्तों and welcome to study I Q. I hope आप लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और पढ़ाई लिखाई अच्छे से चल रही होगी। तो आज के सेशन में हम लोग बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश के वनस्पति और जीव जंतुओं की। ठीक है, तो वनस्पति और जीव जंतु कौन कौन से पाए जाते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है, नेशनल पार्क कौन सा है, टाइगर रिजर्व कौन से है, ये सारी बातें करेंगे आज के सेशन में। और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछे आते हैं, तो आपके लिए बड़ी इंपॉर्टेंट ये सेशन है। जल्दी से आप लोग यहाँ पे, हाँ ठीक है, सब वीडियो चल गया है और बढ़िया तरीके से ऑडियो वीडियो आप तक पहुंच रही है। तो बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, जितने भी लोग यहाँ पर देख रहे हैं बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आज की क्लास में। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम लोग बात करते हैं आज से शुरू हुई हमारे studyiq की हमारे मंथ एंड सेल की। तो मंथ एंड सेल मतलब हमारा जो अंतिम महीना चल रहा है, कुछ तीन दिन बचे हुए हैं हमारे इस नवंबर महीने के। तो इसमें इस महीने में बहुत कुछ था, दिवाली थी, वर्ल्ड कप के मैचेस थे, हमने बहुत सारा समय बर्बाद किया। लेकिन अब जो समय है वो है हमारे तैयारी करने का। हम सभी को पता है कि दो हज़ार चौबीस में सत्रह मार्च को UPPCS के एग्जाम की डेट लगभग तय हो चुकी है, तैयारियां शुरू हो चुकी है और इस तैयारी में कहीं हम पीछे ना रह जाएं, इसके लिए आपको हमारे studyiq के फाउंडेशन बैच में जुड़ना है। इस बैच में आप जुड़ सकते हैं हमारे ऐप पर जाकर के या वेब प्लेटफॉर्म पे जाकर। जैसे मैं यहाँ पे वेब प्लेटफॉर्म पे आया हूं और इस वेब प्लेटफॉर्म पे जब आप आएंगे तो आपको ये हमारे studyiq का जो बोल सकते हैं कि स्टेट पीसीएस वाला सेगमेंट है, वहां पे जाएंगे तो आपको ये UPPCS का फाउंडेशन बैच दिखाई दे रहा होगा, जिसमें आपको बहुत कुछ मिल रहा है। देखिए एक एक चीज यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, एक हजार प्लस लाइव लेक्चर्स हैं, क्रक्स नोट्स हैं, हमारे मेंटोरशिप का प्रोग्राम आपको यहाँ पर मिल रहा है, हैंड हैंड रिटन नोट्स हैं, बहुत सारी चीजें हैं। और इन सभी पर ये तीन दिन में मिल रहा है हमारे डिस्काउंट, मतलब तीस नवंबर को ये हमारे डिस्काउंट क्लोज हो जाएगा। परचेस करने के लिए आप बाई now पे क्लिक करेंगे, बिल्कुल सोलह हजार का नहीं है, मैं आपको यहाँ पे कम करके दिखाता हूं। तो बाई now पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर हमारा जो प्रोमो कोड है वो आपको लगाना है। प्रोमो कोड क्या लगाना है, आप यहाँ पर नीचे जाएंगे, यहाँ पर नीचे जाते ही <clears throat> capital में आपको क्या लिखना है भाई, नीचे चले जाओ, पीसी लाइव। हमने यहाँ पर कैपिटल नहीं किया है तो पीसी लाइव आपको यहाँ पर कैपिटल में लिखना है। और जैसे ही आप ये पीसी लाइव यहाँ पे टाइप करके अप्लाई करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पे अप्लाई किया, आप देखिएगा यहाँ पे हमारे अप्लाई हो जाओ भाई, यहाँ पे जैसे ही आप देखेंगे तुरंत ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे सबसे कम कीमत पर हो जाएगा। ये चार हजार रुपए का डिस्काउंट एडिशनल मिल रहा है, है ना। तो ये ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए का हमारा बैच आपको पूरी फाउंडेशन की तैयारी कराने के लिए बनाया गया है। और अब हम बात करते हैं आज की क्लास में, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं UPPCS के अपने बैच में सब कुछ होगा, प्री और मेंस दोनों की तैयारी। तो चलिए हम लोग बात करते हैं अपने आज के उत्तर प्रदेश स्पेसिफिक। फ्लोरा मतलब होता है वनस्पति और फौना मतलब होता है जीव जंतु। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में हमारे आप सभी को पता है कि अवैध शिकार, कटाई, अवैध खनन के लिए बड़ा फेमस रहा है। यहाँ पे जो माफिया है ना केवल वो अपने हमारे अलग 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 जो बोल सकते हैं कि अपराधों के अपराधों में लिप्त है, बल्कि ये व्यापक रूप से वनों की कटाई और अवैध शिकार के लिए भी बड़ा जाना जाता है। हमारे यहाँ पर जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है वहां पर एक दस्यु पाए जाते थे, द, आ, उनका नाम था ददुआ। और वो जो ददुआ थे वो तेंदू के पत्ती की तस्करी करते थे, मतलब तेंदू का जो पत्ता होता है उसकी तस्करी करते थे, उससे बीड़ी बनाई जाती है। तो इसी तरीके से कई सारे ऐसे अपराधी हुए जो वनों की कटाई से लेकर के अवैध शिकार तक हमारे उत्तर प्रदेश में संलिप्त रहे। लेकिन इसके बाद भी हमारे उत्तर प्रदेश की ऐसी जलवायु है कि यहाँ पर वनस्पतियों और जीव जंतुओं का पूरा का पूरा एक प्रचुर खजाना है। यहाँ पे बहुत बड़ा वन्य क्षेत्र और जीव जंतुओं से संलिप्त है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात करते हैं फ्योना की। तो यहाँ पर हमारे कैसी वनस्पति पाई जाती है, तो एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहला आता है ट्रॉपिकल मोइस्ट डेसिडियस फॉरेस्ट, उष्ण कटिबंधीय नम पर्णपाती वन। तो ऐसे हमारे ऐसे ये हमारे उष्ण कटिबंधीय जो हमारे वन होते हैं नन पर्णपाती, ये बेसिकली हमारे तराई के क्षेत्र में पाए जाएंगे। अगर आप उत्तर प्रदेश को देखेंगे तो उत्तर प्रदेश का जो ये नेपाल से लगा हुआ हिस्सा है शिवालिक की श्रेणियों से, यहाँ पर जो हमारे वन पाए जाते हैं, यहाँ पे जो वनस्पतियां पाई जाती हैं उसको हम यहाँ पे मोइस्ट मतलब वहां पे आपके नम पर्णपाती पाए जाएंगे। जैसे कि आपके आंवला का पेड़ हो गया, जामुन का पेड़ हो गया, है ना, ये सारे आपको यहाँ पे बहुत देखने को मिलेंगे ये पूरे एरिया में। इसमें हमारा जो ये जो क्षेत्र है, कल हमने देखा था यहाँ पे वर्षा भी ज्यादा होती है। जैसे कि आपने देखा कि हमारे गोरखपुर बहराइच का जो क्षेत्र है यहाँ पे सबसे ज्यादा बारिश हो रही थी, सौ से डेढ़ सौ मीटर तक की बारिश होती है और टेम्परेचर भी छब्बीस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस रहता है। तो ये जो क्षेत्र है तराई जो रीजन बोला जाता है उत्तर प्रदेश का, यहां पर आपको देखने को मिलेगा ये हमारे डेसिडियस फॉरेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन जैसे ही हम अपने सेंट्रल वाले हिस्से में आते हैं, जो हमारा उत्तर प्रदेश का मैदानी हिस्सा है, यहां पर आपको क्या देखने को मिलेगा, तो यहां पर आपको देखने को मिलेंगे ट्रॉपिकल ड्राई। यहां पर मोइस्ट थे, नम थे, यहां पे ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट देखने को मिलेगा, जिनमें हमारे जो लखनऊ हो गया, कानपुर हो गया, ये जो एरिया है हमारा, है ना, यहां पे आपको कैसे शुष्क पर्णपाती मिलेंगे। हैं पर्णपाती मतलब इनका भी पत्ते झड़ते और वापस से नए लगते, लेकिन शुष्क होते हैं। जिसमें आप यहाँ पे क्या देखेंगे, मैंगो मतलब हमारा जो आम है ये बड़ा फेमस है, और इसीलिए आम के उत्पादन में अगर आप देखेंगे तो यूपी हमारे पूरे इंडिया में नंबर एक पर है। उत्तर प्रदेश का जो हमारे लखनऊ का एरिया है वहां पर मलिहाबादी आम बड़ा फेमस है, है ना, मलिहाबादी आम बड़ा फेमस है। इसी तरीके से इसी को दशहरी आम भी बोलते हैं।
दशहरी आम भी। इसी तरीके से हमारे यहाँ पे चौसा आम भी बड़ा फेमस है। चौसा आम जो हमारे बनारस के एरिया में पाया जाता है वो भी बड़ा फेमस है, जिसकी एक खेप को यू ए ई ने मंगाया है ना। लखनऊ से चौसा आम की जो एक खेप है जिसको जी I tag भी दिया गया है, मलियाबादी को भी जी I tag दिया गया है, इसको यू ए ई भेजा गया। तो ये हमारे हमारे ट्रॉपिकल ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट बोले जाते हैं, जो मध्य और पश्चिमी मैदान है हमारा, इस क्षेत्र में आपको ये देखने को मिलेगा। ठीक है, अब इसमें बबूल हमारे सॉरी इसमें हमारे बांस के भी आ जाते हैं, इसमें आम के पेड़ भी आ जाते हैं, इसमें हमारे पीपल के पेड़ भी आ जाते हैं, जो हमारे जो अवध वाला क्षेत्र है और थोड़ा सा जो हमारे पूर्वी उत्तर प्रदेश है वहां पर दिखाई देगा। अब हम लोग आ जाते हैं जो हमारे उष्ण कांटेदार वन बोले जाते हैं, जिसमें आपका बबूल आ गया, जिसमें आपके हमारे जो बुंदेलखंड का क्षेत्र है जहां पर हमारे कुछ मरुस्थली वाले जो पौधे पाए जाते हैं वो देखने को मिलते हैं, कांटेदार है ना, नागफनी जैसे कांटेदार। तो बबूल इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल है। तो हमारे उत्तर प्रदेश का जो ये वाला हिस्सा है जिसमें बुंदेलखंड आपको दिखाई देता है, जिसमें आपका विंध्य की पहाड़ी और हमारे जो कैमूर की पहाड़ी का क्षेत्र है, ये वाले हिस्से में हमको क्या देखने को मिलेंगे, ये उष्ण कटिबंधीय कांटेदार वन, जहां पर पानी की कमी होती है। आप देखोगे यहां पे हमारे जो पानी है उसकी कमी होती है। बेसिकली यहाँ पे पचास से सत्तर सेंटीमीटर तक बारिश होती है और इसीलिए यहां पर रेगिस्तानी वाले जो पौधे हैं वो निकल आते हैं। कौन सा क्षेत्र है? ये वाला, जिसमें आपके विंध्य और हमारे कैमूर की जो पहाड़ी क्षेत्र है, यहां पर आपका ललितपुर वाला एरिया आ गया और यहां पे हमारे सोनभद्र वाला एरिया आ गया। इस पूरे क्षेत्र में पानी की भयंकर कमी रहती है, जिसको हम लोग बुंदेलखंड का एरिया भी बोलते हैं, और यहाँ पे आपका सोनभद्र का एरिया ये जो आपका है, इसमें पानी की कमी की वजह से यहां पर आपको उष्णकटिबंधीय कांटेदार वन दिखाई देंगे। ये वाला जो क्षेत्र है, अगर हम उत्तर प्रदेश के मैप में ये वाला जो क्षेत्र अगर देखेंगे, ये वाला, यहां पर हमारे कैसे होंगे, हमारे उष्णकटिबंधीय कैसे, हमारे ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट होंगे, मतलब पर्णपाती वन होंगे लेकिन डेसिडियस। ये वाला जो क्षेत्र है, यहां पर आप देख रहे हैं जो तराई का क्षेत्र है, ये जो तराई का क्षेत्र आप यहां पर देख पा रहे होगे, ये वाला जो क्षेत्र है इसमें हमारे नम वाले जैसे सागौन हो गया, चीड़ हो गया, जामुन हो गया, ये वाला जो क्षेत्र में आपको दिखाई देगा। तो इस तरीके से हमारे ये तीन तरीके के वनों को आप यूपी में देख पाएंगे। उष्णकटिबंधीय नम पर्णपाती, उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती, उष्णकटिबंधीय कांटेदार पर्णपाती। लेकिन याद रखिए ट्रॉपिकल ही हमारे तीनों में कॉमन है। हम आपको देखिए, याद रखिएगा यहाँ पे बारिश सबसे ज्यादा होती है, इसलिए यहाँ पे नम पर्णपाती, यहाँ पे बारिश रिस्पेक्टिवली बीच की होती है, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, अरे भाई मिट गया, यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा ड्राई डेसिडियस, और यहाँ पर बारिश बिल्कुल कम होती है, जिसकी वजह से आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे हमारे कांटेदार वन। तो याद रखिए काफी महत्वपूर्ण आता है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं जीव जंतुओं की।
तो यहाँ पे अगर हम लोग जीव जंतुओं की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में बहुत सारे जीव जंतु पाए जाते हैं। यहाँ पर हमारे जो पक्षियों से भरा हुआ है, यहाँ पे जो सारस, अभी हाल में इस सारस की गिनती की गई थी और उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा सारस जो है वो इटावा क्षेत्र में देखे गए। यही हमारे उत्तर प्रदेश का जो है वो बर्ड भी है, है ना, स्टेट बर्ड भी हमारा सारस है। स्टेट जो बर्ड है वो कौन सा है? सारस है। यहाँ पर हमारे पक्षी बहुत सारे हैं। यहाँ पर जंतु जैसे कि आपको यहाँ पे टाइगर रिजर्व में टाइगर भी दिखाई देंगे। उभयचर मतलब हमारे जो पानी और स्थल दोनों पर रहते हैं वो भी हैं। कई सारे सरीसृप, यहाँ का जो सबसे फेमस है वो कोबरा आपको बहुत दिखाई देगा। हमने एक यूट्यूब चैनल पे जौनपुर के हमारे मुरली हौसला जी हैं, हमने उनको बड़ा, उनके वीडियोस हमने देखे हैं बड़े, मतलब खास तौर पे लॉकडाउन था तो उस समय उनके उनके वीडियो बहुत देखे थे। तो जौनपुर के आस आस पास के क्षेत्र में वो रेस्क्यू करते हैं। अगर आपने भी देखा होगा तो उनके वीडियो बड़े फेमस और बड़े अच्छी मुझे पर्सनालिटी लगते हैं, बड़े सरल व्यक्तित्व के हैं, जानवरों के लिए बहुत काम करते हैं, जौनपुर के हैं। तो वो सरीसृप जो है हमारे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और कोबरा जो हमारा है, जो इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा है, वो हमारे यहाँ पे बहुत पाए जाते हैं। ठीक है, हमारे यहाँ पे जो राजकीय पशु है, पक्षी तो आप जान गए कि सारस है, लेकिन अगर हमने देखा कि राजकीय पशु कौन सा है तो हमारे यहाँ पे जो राजकीय पशु है वो बारहसिंघा है, या इसी को हम लोग कौन सा सैम्प डियर भी बोलते हैं। याद रखिएगा हमारे यहाँ पे बारहसिंघा कभी कभी बारहसिंघा या बीस बार तक इसकी जो स्टैग्स है वो मुड़ जाते हैं, जिसकी वजह से इसको बारहसिंघा बोलते हैं। ऑब्वियस सी बात है, जानते हैं हम ये लोग। हमारे उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक ही नेशनल पार्क है। अभी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की हम लोग बात करेंगे, लेकिन जो नेशनल पार्क है वो सिर्फ एक ही है और उसका नाम है Dudhwa national park. Dudhwa national park हमारे उत्तर प्रदेश के एरिया के दृष्टिकोण में सबसे बड़े डिस्ट्रिक्ट लखीमपुर खीरी में देखने को मिलेगा। ये क्या है दोस्तों? तो ये है दुधवा नेशनल पार्क, जिसको नाइनटीन एटी सेवन में हमारे क्या घोषित कर दिया गया था? नेशनल पार्क घोषित कर दिया गया। तो हमारे उत्तराखंड के कटने के बाद से उत्तर प्रदेश में केवल एक और एक ही नेशनल पार्क है, वो है दुधवा। कहां पर देखने को मिलेगा? लखीमपुर खीरी डिस्ट्रिक्ट में आपका स्थित है। याद रखिएगा ये लगभग पचास सौ वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। अभी हाल में ही हमने यहां पर देखा कि हेलीकॉप्टर सर्विस चलाने के लिए योगी गवर्नमेंट जो है वो काम कर रही है कि यहाँ पे हम हेलीकॉप्टर सर्विसेज के जरिए लोगों को दिखाएं। ठीक है, वो तो बात की बात है। यूपी में इकलौती एक ऐसी जगह है जहां पर टाइगर और राइनो, मतलब यहां पर एक सींग वाला गेंडे भी कुछ पाए जाते हैं। ठीक है, काफी महत्वपूर्ण है। अब आपको याद रखिएगा हमारे यहाँ पे जो आम पक्षी हैं वो कौवा, कबूतर, हमारा जंगली पक्षी काला तीतर है ना, गौरैया, मोर, ये सारे आप लोग देखते होंगे हमारे यूपी में देखने को मिलते हैं।
अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश, जैसे कि हमने आपको बताया कि कई सारे wild life sanctuary, national park तो सिर्फ एक ही है, दुधवा नेशनल पार्क, और दुधवा नेशनल पार्क जो है ये एकमात्र नेशनल पार्क है, इसके अलावा कोई भी नेशनल पार्क आपको यहाँ पे नहीं दिखाई देगा, जो लखीमपुर खीरी में है, ये देखिए लखीमपुर खीरी में आपको दिखाई देगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कौन कौन से हमारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो एक एक करके मैं आपको बताता हूं। तो सबसे पहला आता है हमारा कौन सा, बखीरा सेंचुरी, जिसको रामसर साइट भी घोषित किया गया था, जिसको हाल में ही रामसर साइट भी घोषित किया गया था। ये संत कबीर नगर डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखाई देगा। कहां पे? तो संत कबीर नगर डिस्ट्रिक्ट में, ये प्रतापगढ़ के पास में, ये हमारा इस जगह पर क्या दिखाई दे रहा है, बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। इसको रामसर साइट भी घोषित किया गया है, लेकिन इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कब घोषित किया गया? तो उन्नीस सौ अस्सी में इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित किया गया। यहां पर हमारे कई सारे आपको बोल सकते हैं कि जीव जंतु दिखाई देंगे, जैसे कि हमारे बोल सकते हैं कि ब्यूटीफुल वाटर बर्ड से लेकर के हमारे जो बोल सकते हैं कि पेमोलियंस, बहुत सारे आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो ये कहां पर है? ये हमारे बखीरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है संत कबीर नगर में, जो कि अभी हाल में ही रामसर साइट भी घोषित किया गया। फिर हमारा चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये चंदौली डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा। देखो याद करना बड़ा आसान है, सी से चंद्रप्रभा, सी से चंदौली डिस्ट्रिक्ट, बनारस के पास में चंदौली डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, वहां पर देखने को मिलेगा। अब देखिए नाइनटीन फिफ्टी सेवन में, मतलब काफी पुरानी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, इसको नाइनटीन एटी में, इसको नाइनटीन फिफ्टी सेवन में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के तौर पे घोषित किया गया था। याद रखना यहाँ पे दो वाटरफॉल हैं, जिसमें एक राजदरी और एक देवदरी के नाम से फेमस है। दो वाटरफॉल आपको देखने को मिलेंगे, एक राजदरी और दूसरा देवदरी के नाम से। ये हमारे डेढ़ सौ से भी ज्यादा बर्ड्स और ब्लैक बक, ब्लैक बक आप लोग जानते होंगे जो हमारे हिरन की एक प्रजाति है, है ना, चीतल, सांभर, नीलगिरी, वाइल्ड बोर, है ना, इसके अलावा हमारे पॉपक्यून्स, then उसके बाद से चिंकारा हिरन, रेप्टाइल भी कई सारे यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि हमारा घड़ियाल और पाइथन, ये काफी महत्वपूर्ण है। चंदौली डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगा ये चंद्रप्रभा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। उसके बाद से कछुआ सेंचुरी, टॉर्टराइज सेंचुरी कहां पर है? बनारस डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखाई देगा। ये हमारे काफी फेमस है, गंगा के अंदर ये हमारे जो सेंचुरी बनाई गई है टर्टल्स के लिए फेमस है, और साथ ही साथ यहाँ पर आपको डॉल्फिन और अदर एनिमल्स भी दिखाई देंगे। ये कछुआ सेंचुरी या टर्टल सेंचुरी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर अभी हमने देखा था बहुत सारा परिवर्तन भी किया गया था। ये हमारे कहां पर है? बनारस में। दरअसल से कैमूर सेंचुरी की बात करते हैं। <laughs> कैमूर हमारे कहां पर है? बिहार से। तो बिहार से लगा हुआ जो क्षेत्र है कैमूर की पठार से मिर्जापुर और सोनभद्र, ये हमारे कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का हिस्सा है, जिसका कुछ हिस्सा बिहार में भी जाता है। नाइनटीन एटी टू में इसको स्थापित किया गया था। ये हमारे फेमस वापस से हिरन के लिए, बुल के लिए फेमस है, काफी महत्वपूर्ण हो जाता है।
Then उससे Katarnia Ghat wildlife sanctuary, Katarnia Ghat wildlife sanctuary Bahraich district में आपको देखने को मिलेगा। कहां पे? बहराइच डिस्ट्रिक्ट में। तो मैप में देखिए हमारे कहां पर है, ये देखिए कतरनिया घाट, ये आपके कतरनिया घाट बहराइच डिस्ट्रिक्ट में आपको दिखाई दे रहा है। तो कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये कहां पर? बहराइच डिस्ट्रिक्ट में आपका है। वापस से यहां पे आपको क्या देखने को मिलेगा, तो यहां पे छठे नंबर की थी उन्नीस सौ पचहत्तर में, इसमें इसको प्रोजेक्ट टाइगर के तहत यहां पर हमारे टाइगर रिजर्व भी घोषित किया गया था। और साथ ही साथ यहां पर आपको किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी दिखाई देगी। <coughs> किशनपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है, देखिए यहीं पे मैप में देखेंगे तो कतरनिया घाट से ही लगा हुआ ये हमारा ये कतरनिया घाट है और ये किशनपुर, ये पूरा का पूरा क्षेत्र जो है ये हमारे टाइगर बफर जोन के रूप में आप देखेंगे। यहाँ पे कई सारे टाइगर, ये देखिए दुधवा नेशनल पार्क से लेकर के हमारे जो किशनपुर और कतरनिया घाट, ये टाइगर बफर जोन के रूप में जाना जाता है ये क्षेत्र। ये देख रहे हो, ये दुधवा है, ये किशनपुर है और ये कतरनिया घाट है। तो देखिए यहाँ से किशनपुर आपके खीरी में है और कतरनिया घाट आपके बहराइच में। तो इस तरीके से ये पूरा का पूरा हमारा क्षेत्र टाइगर बफर जोन के रूप में जाना जाएगा, दुधवा, किशनपुर और कतरनिया घाट, महत्वपूर्ण। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने क्या आता है, नेक्स्ट छठे के बाद सातवें नंबर पे आता है हमारा किशनपुर। हम लोग देख चुके हैं लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट में है, उन्नीस सौ बहत्तर में इसको घोषित किया गया था वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। नेक्स्ट आता है लाख बसोई सेंचुरी, है ना, कन्नौज, डिम्पल भाभी का कॉन्स्टिट्यूएंसी है, संसदीय क्षेत्र है, जानते हो ना डिम्पल जी को। तो कन्नौज को हम लोग इत्र सिटी के रूप में जानते हैं और यहां पर भी हमको लाख बसोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को मिलेगी, जो कि कई सारे हमारे जो बर्ड्स हैं वो उनका घर है। कई सारे जो हमारे प्रवासी पक्षी यहाँ पे आते हैं। इसके अलावा यहाँ पे जैकाल मतलब सियार, बुल है ना, नेवले, म, हमारे मछली है ना, और कई सारे मंकीज, फिशिंग कैट, ये सारे आपको देखने को मिलेंगे। तो काफी महत्वपूर्ण है लाख बसोई, पूछा जा चुका है कन्नौज डिस्ट्रिक्ट में, मैचिंग में पूछा गया था। अगला हमारा आता है कौन सा, तो महावीर स्वामी सेंचुरी, ललितपुर डिस्ट्रिक्ट। महावीर स्वामी जो सेंचुरी है ललितपुर डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगी, जो विंध्या रेंज से लगा हुआ है। बेतवा नदी यहां से उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है और उसी के किनारे ये महावीर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको दिखाई देगी। एक बार मैं आपको जरूर मैप में लेके जाना चाहूंगा कहां पे हमारे महावीर स्वामी है, तो आपको पता होना चाहिए। यहां पर आप देखेंगे ललितपुर है और यहीं पर आपको महावीर स्वामी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दिखाई देगी, महावीर स्वामी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और यहीं से बेतवा रिवर हमारे यूपी में प्रवेश करती है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने क्या आता है, तो महावीर स्वामी के बाद आता है national Chambal wildlife sanctuary. तो देखिए चंबल रिवर हमारे इटावा में आकर के यमुना रिवर को ज्वाइन करती है, मैंने आपको कई बार बताया। तो चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहां पर है, तो दोस्तों यहां पर आप देखेंगे ये हमारा जो चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ये आपको इटावा और आगरा के बीच में, ये इटावा और आगरा के बीच में ये हमारे चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। ये चंबल के अंदर बनाया गया और ये हमारे घड़ियाल के लिए बड़ा फेमस है।
जो घड़ियाल है ना, एक घड़ियाल के लिए बहुत फेमस, यहाँ पे कई सारे आपको घड़ियाल मगरमच्छ देखने को मिलेंगे। तो बड़ी फेमस ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है जो कि चंबल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से जानी जाती है। कहां पर है? आगरा और इटावा में, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं नवाबगंज बर्ड सेंचुरी, तो भाई ये उन्नाव डिस्ट्रिक्ट में नवाबगंज वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पड़ता है, जिसमें हमारे पक्षी जो है वो आपको दिखाई देंगे ढाई सौ से ज्यादा। और ये भी हमारे क्या है, रामसर साइट है। दो हज़ार उन्नीस में इसको रामसर साइट घोषित कर दिया गया था। ओखला सेंचुरी गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, नोएडा, नोएडा और गाजियाबाद के बीच में ये ओखला सेंचुरी है, जिसको उन्नीस सौ नब्बे में वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के तहत प्रोटेक्ट कर दिया गया था। पार्वती अगरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ये गोंडा डिस्ट्रिक्ट में है, उन्नीस सौ नब्बे में इसको भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित कर दिया गया था, ये भी रामसर साइट में सम्मिलित है। इसके अलावा रानीपुर सेंचुरी बांदा और चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट में आपका रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उन्नीस सौ सतहत्तर में इसको हमारे प्रोटेक्टेड एरिया घोषित कर दिया गया था। याद रखिएगा इसको लेटेस्ट में तिरपनवे नंबर का टाइगर रिजर्व घोषित किया गया है और ये चौथे नंबर का हमारे यूपी का टाइगर रिजर्व है। अभी हम टाइगर रिजर्व की बात करेंगे तो और वहां पे डिटेल में बात करेंगे। खैर, तो यहां पे अगर देखेंगे समन सेंचुरी मणिपुर डिस्ट्रिक्ट में, समन हमारा जो सेंचुरी है ये मणिपुर डिस्ट्रिक्ट में, इसको भी उन्नीस सौ नब्बे में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी घोषित किया गया था। फिर से समसपुर है जो कि हमारे रायबरेली डिस्ट्रिक्ट में है नाइनटीन एटी सिक्स में। संडी जो है वो हरदोई डिस्ट्रिक्ट में। हमारे सोगाई भरवा सेंचुरी ये महाराजगंज डिस्ट्रिक्ट में। हमारे सुहेलवा सेंचुरी ये आपको बलरामपुर, गोंडा और श्रावस्ती डिस्ट्रिक्ट में अपनी बाउंड्री शेयर करते हुए दिखाई देगा। इसके अलावा सुर सरोवर सेंचुरी आगरा डिस्ट्रिक्ट में, हमारे सुरहा ताल सेंचुरी बलिया डिस्ट्रिक्ट में और हमारे विजयी सागर सेंचुरी महोबा डिस्ट्रिक्ट में दिखाई देगा। तो इस तरीके से ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और इनके बारे में पूछता है भाई कि हमारे कौन सी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन से, सुरहा ताल सेंचुरी बलिया में, विजयी सागर सेंचुरी महोबा में, सुर सरोवर सेंचुरी आगरा में। इसी तरीके से याद रखिएगा समसपुर सेंचुरी रायबरेली में, संडी हरदोई में, सोगाई भरवा सेंचुरी महाराजगंज में, सुहेलवा सेंचुरी बलरामपुर, गोंडा और श्रावस्ती में। तो इस तरीके से ये सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हमारे उत्तर प्रदेश के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में है और ये जो तेईस वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं ये अलग अलग तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है। लेकिन अभी इस साल जितने भी हमारे एग्जाम हुए उसमें जो कॉमन सभी एग्जाम में जो कॉमन हमारा जो क्वेश्चन था वो था टाइगर रिजर्व को लेकर के। तो टाइगर रिजर्व को लेकर के हमारे जो क्वेश्चन है वो बहुत पूछे जा रहे हैं। तो हम लोग बात करते हैं हमारे उत्तर प्रदेश में टाइगर को लेकर के जो प्रोटेक्टेड एरियाज है उनकी। तो सबसे पहले प्रोजेक्ट हमारा टाइगर की शुरुआत होती है <coughs> और प्रोजेक्ट टाइगर के तहत हमारे यहाँ पर टाइगर को लेकर के हमारे टाइगर रिजर्व बनाए जाते हैं। उन्नीस सौ तिहत्तर में इसकी शुरुआत हुई और उसके बाद से हमारे उत्तराखंड में जो जिम कार्बेट नेशनल पार्क है वो टाइगर रिजर्व के तौर पे घोषित किया गया।
अब हमारा जो ये क्षेत्र है उत्तराखंड से में अगर आप देखेंगे तो ये वाला जो जिम कार्बेट टाइगर रिजर्व वाला क्षेत्र है, यहाँ पे कई सारे टाइगर पाए जाते हैं। हालांकि ये हिस्सा तो हमारा चला गया कहाँ, उत्तराखंड में, लेकिन बिजनौर का जो ये क्षेत्र है यहाँ पर एक हमारे टाइगर रिजर्व पाया जाता है जिसको हम लोग बोलते हैं अमनगढ़ टाइगर रिजर्व। जी हाँ, बिजनौर, ये अमनगढ़ टाइगर रिजर्व ये बिजनौर में आपको देखने को मिलेगा, जिसको हम सबसे नॉर्थ में देखेंगे। हमारे एक एग्जाम में टाइगर रिजर्व को अरेंज करना पूछा गया था, तो अमनगढ़ जो टाइगर रिजर्व है ये हमारे बिल्कुल आप देख पा रहे होंगे ये सबसे नॉर्थ में है। Then उसके बाद से दुधवा नेशनल पार्क को भी टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया था नाइनटीन एटी सेवन एटी एट में, ये भी हमारे टाइगर रिजर्व घोषित किया। नेशनल पार्क के साथ ये एरिया टाइगर्स के लिए रिजर्व है, ठीक है। अब इसी के नीचे यहाँ पे ऊपर की तरफ जाएंगे तो ये पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, यहां पर भी हमारे टाइगर्स हैं, तो पीलीभीत टाइगर रिजर्व भी ऑल्सो अ टाइगर रिजर्व, ये दो हज़ार चौदह में इसको टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था, अमनगढ़ को दो हज़ार बारह में, ठीक है। तो अमनगढ़ को दो हज़ार बारह में ये हमारे जिम कार्बेट जो टाइगर बफर जोन है उसी का हिस्सा है, लेकिन ये उत्तर प्रदेश में आ गया तो इसका नाम अमनगढ़ टाइगर रिजर्व पड़ा दो हज़ार बारह में। फिर हम देखेंगे यहां से जैसे आएंगे तो ये पीलीभीत का हिस्सा है, इसको दो हज़ार चौदह में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये दुधवा टाइगर रिजर्व है जिसको नाइनटीन एटी सेवन उन्नीस सौ अट्ठासी में टाइगर रिजर्व का तमगा दिया गया, वापस से इंपॉर्टेंट। लेकिन ये जो आप देख रहे होगे हमारे उत्तर प्रदेश में ये तीन टाइगर रिजर्व थे, अच्छी तरीके से जिंदगी जी रहा था, लेकिन एक और टाइगर रिजर्व घोषित किया गया और ये इस एरिया से हट करके हमारे बुंदेलखंड का जो एरिया है ये रानीपुर टाइगर रिजर्व, जो रानीपुर टाइगर रिजर्व है ये हमारे बिल्कुल आप देखेंगे कि बिल्कुल अलग है, बुंदेलखंड के एरिया में है और इसको Ranipur wild life sanctuary Chitrakoot district Bundelkhand के एरिया में हमारे चौथा नंबर का टाइगर रिजर्व बन गया। दो हज़ार बाईस में ही इसको टाइगर रिजर्व घोषित करने की प्रक्रिया हो गई थी। याद रखिएगा रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अब ये टाइगर रिजर्व घोषित कर दिया गया। तो इस तरीके से उत्तर प्रदेश में हमारे कितने टाइगर रिजर्व हो गए, याद रखिएगा हमारे दुधवा, पीलीभीत, अमन और उसके बाद से आ गया हमारा रानीपुर। तो ये चार टाइगर रिजर्व है जो उन्नीस सौ तिहत्तर के तहत टाइगर रिजर्व घोषित किए गए थे, काफी महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। तो ये थे हमारे आज की क्लास में, जिसमें हमारे wild life sanctuary, national park, कौन कौन से फॉरेस्ट हैं उत्तर प्रदेश में, सब कुछ हमने डिस्कस किया। लेकिन अगर आप पूरी विस्तृत यूपी स्पेसिफिक नॉलेज लेना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं उत्तर प्रदेश के हमारे स्पेसिफिक कोर्स में जो UPPCS को ध्यान में रख के बनाया गया है, और वो है हमारा कौन सा, वो है हमारा U P P C S foundation batch जो पांच दिसंबर से शुरू हो रहा है और अभी तक आपने एनरोल नहीं किया तो मौका है अभी आपके पास डिस्काउंट रेट में जुड़ने का। क्यों? क्योंकि मंथ एंड सेल में हम चाहते हैं कि जो लोग भी तैयारी करना चाहते हैं वो सभी यहाँ पर अपने इस कोर्स को एनरोल कर पाए और यहाँ पे अपनी तैयारी को एक अलग लेवल पर लेकर के जा पाए। तो ये U P P C S pre plus main foundation batch है, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। डिटेल को आप अच्छे से देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए सारी चीजें हैं, लाइव लेक्चर के साथ क्रक्स नोट्स हैं, हमारे मेंटोर से प्रोग्राम है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर देखेंगे तो यूपी स्पेसिफिक टॉपिक है, डेली आंसर राइटिंग है, वीकली करंट अफेयर्स है, कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच ऑन सीसेट है, स्पेशल फोकस ऑन हिंदी है। यहाँ पे लाइव लेक्चर्स की रिकॉर्डिंग आपको दो साल तक मिलेगी, बारह टेस्ट आपको मिलेंगे प्री के पहले और मॉड्यूल टेस्ट आपके एम सी क्यूज और मेंस के होते रहेंगे आपके साथ पढ़ रहे स्टूडेंट के साथ। याद रखिएगा इसमें आप देखिए बिपान सर पढ़ा रहे हैं, सी के सर पढ़ा रहे हैं, मैं भी आपको यहाँ पर यूपी स्पेसिफिक साथ वीकली करंट अफेयर्स पढ़ा रहा हूँ, बाकी पॉलिटी के सर भी हैं, हिस्ट्री के सर भी हैं, तो काफी कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और आप इस बैच में अभी, क्योंकि ये हमारा जो तीन दिन है सेल चल रहा है, तीस नवंबर तक आप एनरोल करेंगे आपको यहाँ पर मिलेगा डिस्काउंट। बाई now में जाके क्लिक करिए <coughs> और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे जादू दिखेगा आपको। यहाँ पे क्या जादू दिखेगा, प्रोमो में जाना है, ऐड प्रोमो में, और यहाँ पे जाकर के आपको क्या लिख देना है, पीसी लाइव। यहाँ पर पीसी लाइव जैसे आप यहाँ पर लिखेंगे, अप्लाई करेंगे, सीधे ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे में हो जाएगा। डन है। आज की क्लास के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में और भी चीजें करते हैं, सीखते हैं और बढ़िया तरीके से आगे करते हैं।